तो ये हैं अपने पाँच एंगुलर वेव फंक्शन डी के लिए, जो लिखे भी नहीं मैंने, क्योंकि हम सीधे रिजल्ट याद करेंगे। तो प्रोबेबिलिटी डेंसिटी का अपन सीधे रिजल्ट देखते हैं, ठीक है, और रिजल्ट का पहले नाम देख लेते हैं। उस नाम के अंदर बहुत बड़ी हिंट है और वहाँ से सारे आंसर आ जाएँगे जो तुम्हें उसके बारे में पता होना चाहिए। तो ध्यान से सुनना, ठीक है, बस नाम सुनना और देखना उस नाम को कैसे यूज करना है। पाँच नाम है, dxy, dyz, dxz, dx square minus y square and dz square. अगर तुम्हें ये नाम याद कर लिए ना और तुम्हें समझ में आ गया कैसे देखना होता है, तुम्हें और कुछ याद नहीं करना पड़ेगा। तो अपन देखते हैं जरा इसको, ठीक है। पहले अपन देख लेते हैं dxy। ये जो xy है ना, ये सारे आंसर दे देता है। इसको जीरो से इक्वेट कर दो और सॉल्यूशन निकालो। xy equal to zero कब जीरो होता है? जब या तो x जीरो हो जाए या y जीरो हो जाए। जीरो, अगर x जीरो हो गया into anything will give zero, अगर y जीरो हो गया into anything will give zero, zero into zero भी चलेगा जीरो, कोई ना कोई जीरो होना चाहिए, या तो x जीरो या y जीरो। ये इसका नोट दे रहा है सीधे, ये dxy बोल रहा है, xy zero solution note दे रहा है। तो xy जीरो कब हो सकते हैं? जब x जीरो या y जीरो, ठीक है। अब देखो अपन एक्सेस वगैरह बनाते हैं, तो नंबर ऑफ एंगुलर नोड टू हो गए, एक्स जीरो वाई जीरो, वो दो प्लेन देंगे अपन को। एक्स वाई प्लेन होगा जब x zero, Y Z plane होगा जब, सॉरी, एक्स जेड प्लेन होगा जब वाई जीरो। देखो बनाते हैं अपन प्लेन, ये एक्स बनाया, ये वाई बनाया और ये मैंने जेड बना दिया बाहर की तरफ, आउट ऑफ द स्क्रीन, तो तुम्हारी स्क्रीन के बाहर है। ये एक्स है, मैं एक्स से चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। एक्स कर दिया, इस बार वाई कर दिया, जेड यहाँ ले लिया, एक्स क्रॉस वाई जेड, तब समझ में आएगा। तो ये एक्स है, ये वाई है और जेड बाहर की तरफ है, अंदर भी जाएगा बट डायरेक्शन बाहर की तरफ है, ठीक है। अब ये बोल रहा है जहाँ एक्स जीरो है वो नोड है, ये मेरा एक्स है, ये मेरा वाई है, ये जेड है। बताओ एक्स जीरो कोऑर्डिनेट कहाँ होता है? इस प्लेन पर। इस प्लेन पर हर पॉइंट का जरा एक्स कोऑर्डिनेट निकालो, कितना आ रहा है? जीरो। और एक्चुअली ये एक एंगल होगा। अब मैं हर बार नहीं बताऊँगा, बहुत बताना पड़ेगा, तुम्हें समझ में आ रहा है। ये अगर बात करोगे, इसका प्रोजेक्शन लोगे X Y plane, X Y plane कौन सा है? ये वाला, ठीक है। और मैं इस प्लेन की बात कर रहा हूँ, ये अपना Y Z plane nodal plane है, और ये एक्स और ये वाई है। प्रोजेक्शन लूँगा तो वो आएँगे जेड वाई एक्सिस पर, उनका एंगल लो 590 आएगा। तो वो actually these are corresponding to angles, इसलिए दो एंगुलर नोड हैं। अब मैं हर बार नहीं बोलूँगा, बट एक बार मैंने बोल दिया P X P Y P Z के अंदर, अब तुम्हें सोचना पड़ेगा अगर तुम्हें निकालना है तो। हर बार बताने में मुझे बहुत समझाना पड़ेगा, जिसको अगर समझना है वो दिमाग लगाए उसको पता पड़ेगा एक एंगल है हर एक के अंदर करस्पॉन्डिंग। तो अपन लेकिन बनाएँगे कैसे? एक्स वाई जब जीरो होगा नोड मिलेगा, ठीक है। तो पहले मैंने बोला एक्स जीरो हो जाए नोड, वाई जीरो हो जाए नोड, क्योंकि वो सॉल्यूशन दे रहा है अपन को। एक्स जीरो कहाँ होगा? अगर ये मेरा एक्सिस है, ये प्लेन क्या है? एक्स इक्वल टू जीरो, ये प्लेन कौन सा है? वाई जेड प्लेन।
फिर वो बोल रहा है कि भाई वाई जीरो पे भी नोड मिलेगा। वाई जीरो कहाँ होगा? इस, ये मेरी अगर वाई एक्सिस है, इस प्लेन में सब जगह वाई क्या है? जीरो। अब देखो इस प्लेन में सब जगह प्रोबेबिलिटी जीरो होगी क्योंकि वाई जीरो है। इसका भी एंगल निकाल सकते हो, अब सोचना, ये अपने पास प्लेन हो गया, इस प्लेन में सब जगह जीरो है प्रोबेबिलिटी और इस प्लेन में सब जगह जीरो। दो प्लेन इमेजिन करो, एक प्लेन ये, एक प्लेन ये। यू कैन इमेजिन चार क्वाड्रेंट्स बनेंगे जहां प्रोबेबिलिटी होगी, इस प्लेन में और इस प्लेन में नहीं होगी। You know what, to understand this better let us upgrade our axis. So let us take this as our axis, ठीक है। So this is our x axis, this is our y axis and this is our z axis. तो मैं जेड एक्सिस नहीं दिख रही है क्योंकि वो अंदर और बाहर है, बट समझ में आ रहा होगा ये है, ठीक है, ये। सो ये अपना एक्स एक्सिस हो गया, ये अपना वाई एक्सिस हो गया और ये अपना जेड एक्सिस हो गया। अब मैंने बोला है, पहले वापस देखते हैं, एक्स इक्वल टू जीरो, ये जो पूरा प्लेन है, ये जो प्लेन है देखो, इस प्लेन में सब जगह एक्स क्या है, जीरो। तो इस पूरे प्लेन को बोल सकते हैं अपन x equal to zero plane. अच्छा ये प्लेन है कौन सा, देखो ये वाई और जेड से बन रहा है, है ना, तो ये अपना वाई जेड प्लेन हो गया, मतलब इस प्लेन पर इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी बिल्कुल नहीं है। अच्छा फिर बोला मैंने कौन सा, y इक्वल टू जीरो, मतलब y, ये जो y एक्सिस है इस पूरे थ्री डी में y जीरो कहां पर होगा, इस प्लेन पर। देखो ये जो एक्स जेड प्लेन है, एक्स जेड प्लेन, यहां सब जगह y कोऑर्डिनेट क्या होगा, जीरो। मतलब वो बोल रहा है, ये अपन को नेम बोल रहा है dxy कि <clears throat> इस प्लेन पर नहीं रहेगा जो कौन सा है y इक्वल टू जीरो, इस प्लेन पर नहीं रहेगा जो कौन सा x इक्वल टू जीरो, बाकी सब जगह रहेगा। मतलब इसको अपन बनाएं तो ये एक्चुअली कुछ इस तरीके से दो प्लेन है, देखो दिख रहा है, ये प्लेन बनाया मैंने दो, ये जो दो प्लेन है इन प्लेन पर इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा। ये वाला प्लेन कौन सा हो गया, y इक्वल टू जीरो, और ये वाला प्लेन कौन सा हो गया, x इक्वल टू जीरो। तो x इक्वल टू जीरो पर और y इक्वल टू जीरो पर इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा, ठीक है, तो इन दो प्लेन में नहीं रहेगा इलेक्ट्रॉन। तो कहां रहेगा, देखो यहां रहेगा सब जगह, यहां रहेगा सब जगह, यहां रहेगा सब जगह, यहां रहेगा सब जगह, है कि नहीं। तो एक लोब यहां बनेगा, एक लोब यहां बनेगा, एक लोब यहां बनेगा, एक लोब यहां बनेगा, तो वो मैंने चार लोब बनाए हैं। अब समझ में आ रहा है, ठीक है। सो बस अब समझ में आना चाहिए कि dxy कैसा दिखेगा। तो थ्री डी में बनेगा ये, <clears throat> समझ में आ रहा है, लोब आएगा यहाँ, यहाँ भी एक लोब आएगा। वो लोब क्यों बनेगा, मैं नाइन्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी बतानी है, ठीक है, अल्टीमेटली, क्योंकि रेडियल का भी कंसिडर करेंगे अपन। Anyways, so ultimately dxy की अगर बात करोगे, ठीक है, तो अपन सीधे देख रहे हैं इस तरीके से बनेगा, ठीक है। ओवरऑल क्यों बनेगा समझ में आ रहा है, ठीक है। We are considering all ultimate, तो हमें dxy सीधे याद करना है, dxy इस तरीके से होता है। तो अब नाम के अंदर सब लिखा है। अच्छा, दो nodal planes आए हैं, देखा, एक nodal planes ये है, एक nodal planes ये है, तो दो nodal planes है। अच्छा, और इनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं, ठीक है। वो एंगल देखो, एक बार एक बार बता देता हूँ, वापस सबके लिए नहीं देखेंगे अपन। अच्छा, ये अपना एक्स था, ये वाई था, और ये बाहर अंदर बाहर की तरफ जेड था। तो ये जो प्लेन है, ठीक है, पहले देख लेते हैं। ये जो प्लेन है, इस प्लेन जेड एक्सिस, ये है जेड एक्सिस, ठीक है। जेड से एंगल थीटा वाला देखते हैं, प्रोजेक्शन का लेते हैं, हाँ प्रोजेक्शन अपन देखते हैं फाई। एक्स वाई प्लेन ये है, ठीक है, this is our X Y plane. तो यहां पर जो है वो फाई होना चाहिए। देखो कैसे, ये अपना प्लेन में किसी भी पॉइंट का प्रोजेक्शन लूंगा मैं एक्स वाई प्लेन पर, तो प्रोजेक्शन इस पर आएगा एक्स एक्सिस पर, उसका एंगल कितना हो जाएगा एक्स एक्सिस से, जीरो, फाइव जीरो। अच्छा, ये जो प्लेन है, इस प्लेन में हर एक का प्रोजेक्शन लो, वाई पर आएगा, और एंगल कितना हो जाएगा एक्स से, 90। तो फाइव नाइन्टी एंड फाइव जीरो, इसके अंदर दो एंगुलर नोड हैं। Is this clear? But अपन वो जरूरत नहीं है, इतना समझ में आना चाहिए। और तुम्हें तो इतना भी नहीं, सिर्फ शेप याद रखना है जो ऐसा बनता है। अब इसमें देखो ये चार्जेस बनाते हैं, ये चार्ज नहीं होता है, ये साइन होता है, ठीक है। ये साइन जैसे वेव का है, ठीक है, ऊपर नीचे उस तरीके से साइन है, इसका और कोई मतलब नहीं है यहाँ पर, ठीक है। सो ये चार्ज नहीं होता, बस ये ध्यान रखना, this are sign of the wave, उतना नहीं देखना है, बट बस पता होना चाहिए this are not charge. So dxy तुम कैसे बनाओगे, अब तुम्हें क्या अल्टीमेटली याद रखना है कि dxy कैसे बनाते हैं अपन। एक्स एक्सिस बनाओ, वाई एक्सिस बनाओ, बीच में लोब बना दो, तो डबल डम्बल, एक डम्बल ये, एक डम्बल ये, डबल डम्बल बन जाएगा। तो this is dxy। अब अपन बाकी देखते हैं। नेक्स्ट देखेंगे dyz फिर dzx, ठीक है। तो पहले dyz देखते हैं। dyz के अंदर भी दो एंगुलर नोड होते हैं, फॉर्मूला बनाएंगे अपन, ठीक है, जनरल। फिर दो एंगुलर नोड जो होते हैं वो नाम में लिखा है, मैंने बोला कैसे पता पड़ेगा, वाई जेड को जीरो से इक्वेट कर दो, वाई जेड को जीरो से इक्वेट करके सॉल्व करो। वाई जेड जीरो कब होगा, जब या तो वाई जीरो हो जाए या जेड जीरो हो जाए, या दोनों हो तो भी चलेगा, तो भी सॉल्यूशन हुआ वो। तो वाई इक्वल टू जीरो मतलब क्या हो जाएगा, पर देखो, और जेड इक्वल टू जीरो मतलब, इस बार पहले मैं एक्सेस बना देता हूँ, कौन से बताएंगे अपन, ये ये मैंने वाई लिया है, ये जेड लिया है, ये एक्स। इस बार मैंने एक्सेस को थोड़ा घुमा दिया है, तो बनाने में आसान है कि वरना मैं थ्री डी में बनाऊंगा कैसे, टू डी में थ्री डी, ठीक है। तो बनाने के लिए सेम प्लेन में बनाना है, इसलिए मैंने इसको एक्सिस को चेंज कर दिया और कुछ नहीं किया। तो ये वाई है इस बार, ये जेड है और ये एक्स है। अच्छा, मैंने बोला है z equal to zero solution मिल रहा है, ये अपना z है, z इक्वल टू जीरो कहाँ है, यहां पर।
समझ में आ रहा है? ये कौन सा प्लेन है z equal to zero? ये था अपना y और ये था अपना x, तो एक्स वाई प्लेन। अच्छा, फिर वो बोल रहा है सॉल्यूशन मिल रहा है y equal to zero, y कहाँ है अपना? ये y है, y जीरो कहाँ होगा? ये, समझ में आ रहा है? तो ये कौन सा प्लेन हो गया? एक्स जेड प्लेन, और दोनों nodal planes हैं, नोड आ रहे हैं और प्लेन्स आ रहे हैं, तो nodal plane बोलेंगे। समझ में आ रहा है? तो वापस अब अगर बनाए इलेक्ट्रॉन कहाँ नहीं रहेगा, तो इस प्लेन पे नहीं रहेगा। जो प्लेन कौन सा हो गया? ये वाला प्लेन, ये वाला प्लेन कौन सा हो गया अपना? ये मैंने लिया है y, तो ये अपना हो गया y equal to zero plane. ये अपना कौन सा हो गया? ये हो गया अपना z equal to zero plane, क्योंकि ये z एक्सेस है, इस प्लेन में सब जगह z जीरो है। समझ में आया? तो वापस दो प्लेन बनेंगे जहां पर प्रोबेबिलिटी डेंसिटी जीरो है, यहां रहेगा, यहां रहेगा, यहां रहेगा, यहां रहेगा प्रोबेबिलिटी। तो मैं इसको लोब बना देता हूं चार, और डबल डम्बल हो जाएगा वो। इज दिस क्लियर? इसमें भी दो एंगुलर नोड आएंगे, एंगल का एंगल पे डिपेंड करेंगे, वो हम नहीं देख रहे हैं वो, बट हैं दो एंगल हैं, वापस तुम देखना चाहे कोई देख सकता आसानी से, ठीक है। सो दो प्लेन बनेंगे वापस से, अपन दो nodes हैं प्लेनर शेप के हैं, ठीक है, और सेम शेप बनेगा प्रोबेबिलिटी डेंसिटी का, तो वो अपन बना देते हैं, ठीक है। अब बस एक चीज लोगों को लगता है सर ये तो सेम ही हो गया ना, एकदम सेम नहीं, ओरिएंट मतलब ये एक्सेस अलग अलग है, मतलब अगर एक ऐसा है तो इस बार ऐसा है। अब मैं इसको यहां से देख रहा हूं तो वो दिख वैसे ही रहा है। गेटिंग माई पॉइंट? मैं क्या बोल रहा हूँ? पहले अगर मान लो ऐसा था, मैंने एक्सेस को घुमा दिया है और वो देख रहा हूँ, मतलब अब एक्चुअली वो तुम्हें ऐसा देखे अगर तुमने कुछ नहीं किया, मैं इसको यहां से देख रहा हूँ, ठीक है। सो समझ में आ गया अपन को, इतना याद रखते हो, वो लोब बना दे रहा हूँ मैं, एक लोब, दूसरी लोब, ये अपनी तीसरी लोब एंड चौथी लोब, चार लोब्स बना दी। समझ में आ रहा है? अब अपन डी जेड एक्स देखते हैं सेम, तो अब अपन सीधे रिजल्ट देख रहे हैं जो अपन को याद करना, बट मैंने इतना क्यों पढ़ाया है, पर तुम्हें एटलीस्ट ये दिमाग में तो है कि चीज़ें कहाँ से आती हैं और कैसे आती हैं, उतना काम था तब समझ में आता है क्या किया है, ठीक है। सो डी वाई जेड हो गया, नाम के अंदर सब लिखा है, तो ये नाम बड़ी काम की चीज़ है, नाम से सारे आंसर आएंगे। डी जेड एक्स नाम याद रखो बस, जेड एक्स अगर बोल दिया है तो मतलब सॉल्यूशन है Z x equal to zero, तो जेड एक्स जीरो कब होगा? जेड इंटू एक्स, जब जेड जीरो हो जाए या एक्स जीरो हो जाए या दोनों जीरो हैं, तो वो अपन नोड nodes देगा। मतलब सॉल्यूशन कौन से हो गए? Two angular node, x equal to zero and z equal to zero. Same होगा, वापस देख लेते हैं, तो एक्सेस बना लेते हैं, कौन सा बनाएंगे अपन, एक्स वाई जेड। फिर से मैं थोड़ा चेंज कर रहा हूँ जिससे बना पाए अपन। तो अब हम प्लेन में एक्स को लेके आ रहे हैं, तो ये अपना एक्स हो गया, ये वाई हो गया और ये जेड हो गया। अच्छा, मैंने बोला एक्स इक्वल टू जीरो, ये एक्स है, इस प्लेन पे सब जगह एक्स जीरो है। फिर मैंने बोला z equal to zero, z ये है, तो z इक्वल टू जीरो ये सेम, वापस सेम आ गया। लेकिन मैं बोल रहा हूँ ये सेम अपन को दिख रहा है क्योंकि मैंने एक्सेस को चेंज कर रहे हैं।
ठीक है, ये है अलग ओरिएंटेशन। पहला अगर ऐसा था, दूसरा ऐसा था, तो ये ऐसा है। इज दिस क्लियर? ठीक है। सो एनीवेज, तो अभी मैंने एक देख समझ में आना चाहिए, एक्सिस को घुमा दिया अपन ने। सो, वापस सेम बनेगा, ठीक है। और अब आ, कौन सा है, ऐसा बनाएँगे ये इस तरीके, सॉरी, ठीक है। ये अपना हो गया x equal to zero plane और ये अपना हो गया z equal to zero plane, ठीक है। यहाँ लोब आएगी, यहाँ लोब आएगी, यहाँ लोब आएगी, यहाँ लोब आएगी। सो अपन चार लोब बना दे रहे हैं, तो ये चार लोब बना दें, double dumbbell shape. Getting my point? तो this is D Z X. नाम के अंदर सारे आंसर सॉल्यूशन हैं जो जितना तुम्हें सीख, सीखना है, ठीक है। अब बनाते हैं लास्ट, मतलब लास्ट नहीं second last, D X square minus Y square, ठीक है। ये वापस D X square minus Y square solution देगा। दो एंगुलर नोड आएँगे, ठीक है, क्योंकि हर प्लेन के करस्पॉन्डिंग एक नोड मिलने वाला है। एक्स माइनस वाई जीरो हो जाए या एक्स प्लस वाई जीरो हो जाए। एक्स माइनस वाई जीरो मतलब एक्स वाई के बराबर हो जाए या एक्स माइनस वाई के बराबर हो जाए, ये सॉल्यूशन देगा, वो नोड होगा। मतलब दो प्लेन है, वो plane <coughs> x equal to Y है and x equal to minus Y plane है। तो दो प्लेन्स हैं, x equal to Y plane and x equal to minus Y plane. अपन देखते हैं वो कैसे रहेंगे, और वो दोनों nodal planes होंगे क्योंकि सॉल्यूशन nodal planes देखते हैं। तो ये मैंने एक्स बनाया, ये वाई बनाया और ये जेड बनाया जो आउट ऑफ द प्लेन है। तो ये एक्स हो, एक एक्सिस गई, ये अपनी एक एक्सिस। सो हाँ, तो ये है अपना एक्स, ये वाई और ये जेड। अच्छा, एक्स इक्वल टू वाई बताओ कहां पर एक्स वाई के बराबर होगा, ठीक है। ये अगर मेरा एक्स है, ये वाई है, तो मैं टू डी में बोलूँगा, टू डी में ये लाइन बन जाएगी, ये लाइन। लेकिन हम थ्री डी में बात कर रहे हैं तो ये पूरा प्लेन बन जाएगा। मतलब ये एक ही प्लेन देखो, अभी ऐसा एक प्लेन बनेगा। ये इस पूरे प्लेन में देखो सब जगह z अलग अलग है, ठीक है, लेकिन x और y सेम है। मैं अगर इस पॉइंट की कोई भी पॉइंट, इस पॉइंट की बात करूं, जितना इसका x है उतना ही उसका y कोऑर्डिनेट होगा। तो ये मेरा प्लेन कौन सा हो गया, x equal to y plane, और ये मेरा x equal to minus y plane हो गया। यहां पर x कोऑर्डिनेट y कोऑर्डिनेट बराबर तो है बट माइनस साइन है दोनों, चेक कर लो। ये देखो, ये अपना x है, ये अपना x लिया तो, तो ये माइनस एक्स हो गया, ये y है, तो अगर ये वैल्यू सपोज वन है तो ये माइनस वन हो जाएगा x। तो ये plane x equal to y plane है, this is x equal to minus y plane. ये दो nodal planes हैं, इन दो प्लेन पर प्रोबेबिलिटी नहीं होनी है, बाकी सब जगह होनी है, यहां होनी है, यहां वापस चार लोब्स बन जाएंगे। बट एक अंतर है, अपने एक्सेस तो ये हैं, है ना, बीच में nodal planes बन रहे हैं, पहले एक्सिस पे बन रहे थे, मतलब प्रोबेबिलिटी अगर देखेंगे तो कहाँ आ रही है, एक्सिस पे आ रही है। दैट्स इट, बन गया। इतना सीखना है। और वो नाम के अंदर लिखा है, जो प्रोबेबिलिटी आएंगे दिख रहा है एक्स और वाई एक्सिस पे बनानी है, और मैंने एक्सिस घुमा रखे हैं, बार बार घुमाए जैसे अपन बना पाए चीज़ों को। दैट्स इट, ऐसा याद करना है अपन को। समझ में आया? ठीक है, एक बार वापस तीनों देख लेते हैं। अब बनाते कैसे हैं, याद कैसे रखते हैं, ठीक है। दोनों nodal planes हैं, इसके भी दो nodal planes निकाल सकते हैं अपन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, निकाल सकते हैं, पर मैं एंगल की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि टाइम टेकिंग होगा। और सोच, जिसको अगर समझ में आ गया तो वो सोच लेगा, कोई दिक्कत नहीं। आर थीटा फाई, जिसको आर थीटा फाई समझ में नहीं आया वो तो फिर उसके लिए बताना ही पॉइंटलेस है। एनीवेज, सो ये तीन है। तो अगर dyz बनाना है, वाई जेड, कोई बात नहीं, वाई और जेड एक्सिस खींचो प्लेन में, बना दो लोब। कहाँ बनाओगे? बीच में। दैट्स इट। पता होना चाहिए दो एंगुलर नोड आते हैं, ठीक है, प्लेनर शेप के होते हैं। अब अगर तुमसे पूछे बताओ कहाँ होगा, सॉल्यूशन निकाल लो, y z equal to zero मतलब y zero z zero, y z zero कौन सा प्लेन हो गया वो देख लो, जेड जीरो मतलब कौन सा हो गया वो प्लेन देख लो। दैट्स इट। ऐसे इतना ही अपन को सीखना है। बट अगर तुमने सब पढ़ा है तो फील आ रही होगी क्यों कर रहे हैं, वरना कोई बोलता है, मुझे तो बोलता वो स्टार्टिंग में ऐसे बोला था ये होता, मैंने कहा ये क्या है भाई, ये कहाँ डॉट है, ये क्या चीज़ है, बट जब पढ़ा तब सी मैं ओके ये कहाँ से होता है। Similarly dz x, dz x कैसे बनाओगे? जेड एक्सेस बनाओ, एक्स एक्सेस बनाओ, बीच में लोब बना दो, दैट्स इट। लेकिन अगर वो बाकी इन्फॉर्मेशन पूछे कि भाई nodal planes कौन से हैं, तो फिर पता होना चाहिए कि z into x equal to zero solution दे रहे हैं, मतलब z equal to zero and x equal to zero solution है, उसके करस्पॉन्डिंग प्लेन देख लो कौन से हैं, और वो करस्पॉन्डिंग एक नोड है, तो दो nodal planes हैं और दो एंगुलर nodes हैं इसके अंदर। सारे अपन देख रहे हैं सब डी के अंदर दो दो एंगुलर नोड आ रहे हैं, समझ में आ रहा है? dxy में दो, dzx में दो, ठीक है, डी अपने पास वाई जेड में दो, d x square minus y square में दो, आगे dz स्क्वायर देखेंगे उसमें भी दो। अब अपन देखते हैं dz स्क्वायर, इसको मैं अलग से ही बता रहा हूँ, ऐसा इसलिए इसका शेप थोड़ा चारों से डिफरेंट, चारों तो नॉर्मल सिमेट्रिकल थे और उनका रोटेशन अलग अलग था, ओरिएंटेशन अलग अलग था, जो बताया था अपन ने कि एम डिटरमाइन द ओरिएंटेशन। इसका शेप ही थोड़ा अलग होता है, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान से देखना है। देखो dz स्क्वायर, अब इसके अंदर जो अंदर लिखा हुआ है ना z, it does not help much, क्योंकि इसके अंदर जो नोड बनने वाले हैं वो कोनिकल शेप के होते हैं। तो कोन की इक्वेशन इतनी आसान नहीं होगी, x zero y zero, it will be little complicated, तो बड़ा नाम हो जाएगा d into this into this into this, तो वो सिंपली बोल दिया dz स्क्वायर। हमें पता रखना है कि इसके अंदर कोनिकल nodes आते हैं, देखते हैं पर कोनिकल मतलब कोन्स, ये है कोन्स, बनाया मैंने भी काम चलाओ, ठीक है, तो ये है नोड कोन, ऐसा nodal सरफेस आएगा। सो There are two angular nodes, सब डी के अंदर अपन देख रहे हैं दो एंगुलर नोड आ रहे हैं, ठीक है, but nodes are conical in shape. अब जरा इसको बनाते हैं, एक्स बनाया, वाई बनाया, जेड। अब मैं जेड ऊपर ले रहा हूं तो आप आसानी से बना पाएंगे अपन। बट जेड से ये हेल्प मिल जाती है कि ये नाम नेम सजेस्ट कर रहा है जेड एक्सिस के अबाउट ये शेप सिमेट्रिकल होता है, एक्स और वाई के अबाउट नहीं, जेड एक्सिस के about this shape is symmetrical. तो मैंने जेड ऐसा लिया तो अपन सिमेट्री से बना पाएंगे अच्छे से। इसके अंदर दो nodes होते हैं कोनिकल, ये हैं वो, ठीक है। एक कोन यहां आएगा, एक कोन नीचे आएगा, ऐसे दो कोन्स बनेंगे, ठीक है, ऐसे। सो तो ये जो दो कोनिकल nodes हैं। अच्छा अब बताओ, ये थोड़े से और मोटे बनाते तो ज़्यादा अच्छा होता, एनीवेज। तो ये दो कोन्स हैं और ये इलेक्ट्रॉन यहां नहीं रहना, तो अब बताओ कहां रहेगा? यहां सब जगह रहेगा, दिख रहे हैं। और कोन किसके अबाउट है? जेड एक्सिस के अबाउट। जेड एक्सिस है, जेड एक्सिस के अबाउट कोनिकल nodes हैं, एक कोन ऊपर एक कोन नीचे। These are corresponding to theta. Z axis के अबाउट थीटा कांस्टेंट है इस कोन का। अगर मैं इसको बीच में डालूं जेड एक्सिस के, तो हर पॉइंट का जो थीटा होगा वो सेम आएगा इस कोन पर, सेम इस पॉइंट पर। मान लो थर्टी है तो हर अगर ये बीच में से पास करूंगा तो हर एक का जो थीटा होगा वो सेम होगा। यहाँ पर भी हर एक का थीटा सेम आएगा जेड एक्सिस से। तो अपन एंगल की बात नहीं कर रहे, एनीवेज। सो बताओ कहाँ रहेगा प्रोबेबिलिटी? यहाँ सब जगह दिख रहा है, सब जगह, कोन के बीच में भी रहेगा, यहाँ भी तो रहेगा। यहाँ सरफेस पर, सरफेस पर प्रोबेबिलिटी नहीं है, बट अंदर तो स्पेस है ना, तो यहाँ इलेक्ट्रॉन प्रोबेबिलिटी रहेगी, यहाँ रहेगी और यहाँ सब जगह रहेगी। यहाँ देखो इस डोनट बन रहा है, डोनट शेप और बनाएंगे अपन, तो यहाँ सब जगह, यहाँ सब जगह, यहाँ सब जगह, यहाँ, यहाँ से बीच से कट जाएगा तो डोनट बन जाएगा, ठीक है, काइंड ऑफ डोनट। अगर अपन इन देसी में है तो मेंदू वड़ा, मेंदू वड़ा बन जाएगा, ठीक है। तो सेम है, सो शेप वही है, डोनट शेप बोलते हैं, ठीक है। तो they, there are two angular nodes but nodes are conical in shape, ठीक है। अब इसको बनाते हैं अपन, तो एक लोब मैं यहां बना दूंगा, एक लोब मैं यहां बना दूंगा, यहां मैं एक डोनट बनाऊंगा, ठीक है। तो देखो एक कोन बनाया, एक कोन बनाया, देखो इस कोन पे हर पॉइंट का एंगल थीटा सेम है, ठीक है। इस दूसरे वाले का सिमेट्रिकली 180 माइनस थीटा हो जाएगा हर एक पॉइंट का, अगर एंगल की बात करें तो। दो एंगुलर नोड हैं इसके अंदर, अगर एक 45 हो गया तो एक 180 माइनस 45 हो जाएगा, ठीक है। सो दो एंगुलर नोड हैं कोनिकल शेप के, बीच में सब जगह प्रोबेबिलिटी आएगी, बनाते देखो इसको, बीच में सब जगह, अभी बीच वाली बना रहा हूं मैं, ये बीच वाली बनाई, फिर नीचे बीच वाली बनाई, अब मैं साइड में सब जगह बना रहा हूं, देखो जो प्रोबेबिलिटी आ रही थी, तो वो एक डोनट बन गया। दिस इज अपना डी जेड स्क्वायर। इसको और अच्छे और बना के देखते हैं अपन थोड़ा सा इस तरीके से ये, ये एक डम्बल हो गया और अगल बगल डोनट हो गया। डोनट थ्री डी में एक बिल्कुल डोनट जैसा दिखेगा, मेंदू बड़ा जो देखा होगा, मेंदू बड़ा जैसा डोनट जैसा दिखेगा, ठीक है। सो ये है अपना डी जेड स्क्वायर। जेड से सिर्फ इतनी हेल्प मिल रही है कि it is symmetrical about Z axis, that's it. बनना इस तरीके से। तो पांच शेप हो गए डी के। पी के देख ले, पी तो अब तो आसान लग रहा होगा। पी एक डम्बल, दो डम्बल, तीसरा डम्बल, है ना, मतलब इस एक्सिस के अबाउट, एक इस एक्सिस पे था, एक इस एक्सिस पे था डम्बल, दूसरा इस एक्सिस पे था। dxy, मैं एक्स और वाई एक्सिस बनाओ, बीच में डम्बल बना दो। अब मैं एक्सिस चेंज नहीं करता हूँ, चलो एक काम करते हैं, एक्स रखता हूँ, इसको मैं वाई रखता हूँ, इसको मैं जेड रखता हूँ, तो dxy ये हो जाएगा। dz एक्स देखते हैं, ठीक है, ये जेड हो गया और ये एक्स हो गया। जेड एक्स कैसा बनेगा, बीच में लोब बना देंगे। फिर डी, अ, एक्स वाई हो गया, जेड एक्स हो गया, वाई जेड, ये वाई और ये जेड, तो dyz में यहां बीच में लोब, वाई जेड एक्सिस बना देंगे, बीच में लोब बना देंगे। फिर d x square minus y square, ये मेरा एक्स है, ये मेरा वाई है, इस बार एक्सिस पर लोब बनाएंगे। और डी जेड स्क्वायर ये हो जाएगा यहां, ये सॉरी ये मेरा वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, तो जेड के अबाउट, यहां जेड के अबाउट अपने पास डम्बल आ गया और फिर यहां पर डोनट आएगा। तो वो एक्सिस का अब, अब देखो ओरिएंटेशन अलग अलग हो गया सब जगह, समझ में आ रहा है? तो बस याद रखना है। तो ये मैंने बताने बताया कि सबका ओरिएंटेशन अलग अलग सेम दिख रहा था बट सेम है नहीं। कैसे बनाना है समझ में आ रहा है? X Y, X Y axis बनाओ, लोब बना दो बीच में, Y Z, Y Z axis बनाओ, बीच में लोब बना दो, इस तरीके से, ठीक है। फिर x square minus y square, d z square, और पांचों के पांचों हो गए। So this is how much we have to learn, इतना करना है अपन को।